गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आज हम B.A Part-II के द्वितीय प्रश्न पत्र भारतीय राज्य व्यवस्था में भारत की संसद या हम जिसे कहते हैं भारत की व्यवस्थापिका, उसके बारे में अध्ययन करेंगे। भारत की संसदीय शासन प्रणाली में कार्यपालिका संसद का एक अभिन्न अंग है। भारत के संसद के दो सदन हैं, लोकसभा और राज्यसभा। निम्न सदन के रूप में लोकसभा और उच्च सदन के रूप में यहाँ राज्यसभा है। भारत के संविधान के अनुच्छेद 79 का कहना है, संघ के लिए एक संसद होगी जो राष्ट्रपति और दोनों सदनों से मिलकर बनेगी, जिनके नाम क्रमशः लोकसभा और राज्यसभा होंगे। आज हम राज्यसभा के बारे में अध्ययन करेंगे। राज्यसभा भारत की संसद का उच्च सदन है। संविधान के अनुच्छेद 80 में के अनुसार इसकी सदस्य संख्या 245 है। 12 सदस्य मनोनीत किए जाते हैं और बाकी अप्रत्यक्ष रूप से निर्वाचित होते हैं। यह एक स्थायी सदन है, यानी यह पूरा का पूरा भंग नहीं होता है। इसके एक सदस्य का कार-, कार्यकाल 6 साल है। प्रत्येक दूसरे वर्ष 1/3 सदस्य इसके हट जाते हैं। राज्यसभा में भारत में इकाइयों को समान प्रतिनिधित्व देने की व्यवस्था नहीं है, जैसे अमेरिका में है कि सीनेट से, सीनेट में हर राज्य से दो-दो सदस्य चुनकर भेजे जाते हैं। यहाँ ऐसा नहीं है। यहाँ प्रतिनिधित्व का आधार जनसंख्या निर्धारित किया गया है, जैसे राजस्थान से 10, सिक्किम से सिर्फ एक, तो अलग-अलग राज्यों से अलग-अलग संख्या में प्रतिनिधि चुनकर यहाँ आते हैं। राज्यसभा के सदस्यों की योग्यताएं: भारत का नागरिक होना चाहिए, आयु 30 वर्ष से कम नहीं होनी चाहिए, लाभकारी पद पर कार्यरत नहीं होना चाहिए। राज्यसभा का सभापतित्व उपराष्ट्रपति के द्वारा किया जाता है। राज्यसभा अपने में से एक व्यक्ति को उप सभापति के रूप में भी चुन सकती है। नेक्स्ट है राष्ट्रपति की शक्तियाँ। संविधान निर्माताओं ने इसे आदर्श द्वितीय सदन बनाने का प्रयास किया है, अतः अधिकारों के संबंध में मध्यम मार्ग को अपनाया गया है। ये ना तो अमेरिकी सीनेट के समान बहुत अधिक शक्ति संपन्न है और ना ही यह हाउस ऑफ लॉर्ड्स के समान शक्तिहीन। इसे हम एक ऐसे सदन के रूप में देखते हैं जो, जिसके रूप में हम यह कह सकते हैं कि यह ना तो बहुत शक्तिशाली है और ना ही यह शक्तिहीन। इसकी शक्तियों को हम तीन भागों में बांट सकते हैं। पहली है लोकसभा की तुलना में कम अधिकार, यानी कुछ ऐसी स्थितियां हैं जहां वह लोकसभा की तुलना में उसके पास शक्तियां कम हैं, जैसे वित्त विधेयक के संबंध में वित्त विधेयकों का प्रस्तुतिकरण लोकसभा में होता है और लोकसभा में पारित होने के बाद वह यहाँ आते हैं और राज्यसभा को सिर्फ चौदह दिन का समय मिलता है। या तो राज्यसभा चौदह दिन में उस वित्त विधेयक को पारित कर ले, नहीं तो राज्यसभा से वह वित्त विधेयक पारित मान लिया जाता है। यानी वित्त विधेयक के संबंध में राज्यसभा शक्तिहीन है। राज्यसभा कार्यपालिका पर अविश्वास प्रस्ताव भी नहीं ला सकती है, यानी राज्यसभा को कार्यपालिका पर अविश्वास प्रस्ताव पारित करने का अधिकार भी नहीं है। अविश्वास प्रस्ताव सिर्फ लोकसभा ही कार्यपालिका पर ला सकती है। नेक्स्ट है लोकसभा के समकक्ष। वे शक्तियाँ जहाँ वह लोकसभा के समान हैं। साधारण विधेयकों के समान राज्यसभा और लोकसभा की शक्तियाँ समान हैं। साधारण विधेयक लोकसभा में भी प्रस्तुत हो सकता है और पहले राज्यसभा में भी। दोनों में पारित होने के बाद राष्ट्रपति के हस्ताक्षर के बाद वह कानून बनता है। अगर किसी साधारण विधेयक के संबंध में दोनों सदनों में विवाद की स्थिति होती है तो संयुक्त बैठक बुलाई जाती है और संयुक्त बैठक में जो निर्णय हैं वह बहुमत से लिए जाते हैं। इसी तरह से संविधान संशोधन में भी दोनों समान हैं, दोनों की सहमति से ही संविधान में संशोधन होता है। हालाँकि संविधान संशोधन के संबंध में संयुक्त बैठक की व्यवस्था नहीं है, लेकिन फिर भी दोनों की मर्जी से ही संविधान में संशोधन होते हैं। राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति के निर्वाचन के संबंध में दोनों समान हैं। महाभियोग के संबंध में दोनों की शक्तियाँ समान हैं। संकट काल की घोषणा की स्वीकृति के संबंध में दोनों की शक्तियाँ समान हैं। नेक्स्ट है राज्यसभा के विशेष अधिकार। कुछ ऐसे क्षेत्र भी हैं जिनमें वह लोकसभा से अधिक शक्ति संपन्न है और ये क्षेत्र इस प्रकार हैं। पहला है अनुच्छेद 249 के अनुसार राज्यसभा बहुमत से राज्य सूची के किसी भी विषय को राष्ट्रीयता के महत्व का घोषित कर सकती है और अगर वह किसी भी विषय को राष्ट्रीयता के महत्व का घोषित कर देती है तो उस पर कानून बनाने का अधिकार संसद को मिल जाता है। इसी तरह से राज्य स्तर की जो प्रशासनिक सेवाएँ हैं उनको भी वह अखिल भारतीय सेवा बना सकती है। तीसरा है राष्ट्रपति को उसके पद से हटाने के संबंध का प्रस्ताव भी पहले राज्यसभा के द्वारा ही रखा जाता है। इस तरह से ये कुछ शक्तियाँ राज्यसभा की हैं। हालाँकि राज्यसभा की शक्तियाँ लोकसभा से कम हैं, लेकिन वह केवल एक हाँ में हाँ मिलाने वाली संस्था नहीं है। वह अगर कोई बात उसे पसंद नहीं है तो वह विरोध भी प्रकट कर सकती है। यानी अगर उसे लगता है कि कोई भी सही नहीं है, कानून बन रहा है या विधेयक में कोई कमी है, तो उसका विरोध उसके द्वारा प्रस्तुत किया जा सकता है। पायली का कहना है राज्यसभा एक निरर्थक सदन या व्यवस्थापन पर रोक लगाने वाला सदन नहीं है। वास्तव में राज्यसभा शासन तंत्र का आवश्यक अंग है, केवल दिखावे मात्र का दूसरा सदन नहीं है। यानी कि वह दूसरे दर्जे का सदन बिल्कुल नहीं कहा जा सकता, दूसरा सदन के के रूप में ही हम राज्यसभा को मान्यता दे सकते हैं। नेक्स्ट है राज्यसभा का आलोचनात्मक मूल्यांकन। पहला है रचनात्मक दृष्टि से उचित नहीं, यानी कि राज्यसभा की जो रचना है वह उचित नहीं है और जो रचनात्मक दृष्टि से कमियाँ राज्यसभा में देखी जाती हैं वो इस प्रकार हैं। पहला है संघात्मक व्यवस्था में द्वितीय सदन का गठन समानता के आधार पर किया जाता है, पर भारत में ऐसा नहीं है। जैसा आपको शुरू में बताया था कि सीनेट में हर राज्य अपने दो दो सदस्य भेजता है, लेकिन भारत में ऐसा नहीं है। जैसे राजस्थान से दस, सिक्किम से सिर्फ एक, तो ये उचित नहीं माना जा सकता। दूसरा है राज्यसभा के सदस्यों को राज्य विधानसभाओं द्वारा आनुपातिक प्रतिनिधित्व के आधार पर चुना जाता है। इस कारण कुछ क्षेत्रीय दल भी राज्यसभा में आ जाते हैं, जो राष्ट्रीय हित की दृष्टि से उचित नहीं माना जा सकता, क्योंकि क्षेत्रीय दल केवल अपने क्षेत्रीय हितों की पूर्ति के लिए ही कार्य करते हैं। तीसरा आरोप आलोचक यह लगाते हैं कि राज्यसभा के बारह सदस्यों का मनोनयन भी अनुचित है, क्योंकि राज्यसभा के जो बारह सदस्य हैं वे लोकतांत्रिक आधार पर नहीं चुने जाते हैं। नेक्स्ट रचनात्मक आलोचना यह है कि राज्यसभा एक ऐसे लोगों का सदन बनता जा रहा है जिनमें ऐसे सदस्य निर्वाचित होते हैं जो या तो चुनाव से भागते हैं या चुनाव में हार जाते हैं, और कई बार राजनीतिक दल अपने स्वार्थ पूर्ति के लिए भी इसके सदस्यों का इस्तेमाल करते हैं। जैसे मान लीजिए कोई मंत्रिमंडल में शामिल किया गया है, चुनाव में हार गया है, तो वह राज्यसभा से चुनाव लड़कर संसद का सदस्य बन जाता है। तो ये कुछ रचनात्मक कमियाँ राज्यसभा की हैं। दूसरी है शक्ति संबंधी आलोचना। संविधान के अनुसार राज्यसभा को जो शक्तियाँ दी गई हैं उनके आधार पर उसे एक निरर्थक सदन माना जा सकता है, क्योंकि वित्त विधेयकों के संबंध में, मंत्रिमंडल के प्रति अविश्वास प्रस्ताव के संबंध में वह शक्तिहीन है, क्योंकि वित्त विधेयक केवल चौदह दिन के अंदर अंदर उसे पास करना पड़ता है और यहाँ वह एक तरह से मूक दर्शक बन जाता है। तो हालाँकि हम कुल मिलाकर यह मान सकते हैं कि राज्यसभा में ये कुछ कमियाँ हैं, लेकिन इन कमियों का यह तात्पर्य नहीं है कि इस सदन की कोई उपयोगिता नहीं है। यद्यपि यह सदन बहुत शक्ति संपन्न सदन तो नहीं है, लेकिन फिर भी इस सदन ने अपनी जो महत्ता है उसे खत्म नहीं किया है, जिसे जिनेंद्र रंजन का कहना है यह न तो अमेरिकी सीनेट की भांति अधिक शक्तिशाली है और न ही हाउस ऑफ लॉर्ड्स की भांति अधिक निर्बल। जापानी व्यवस्था की तरह द्वितीय सदन की निषेधात्मक शक्ति को हमारे संविधान द्वारा स्वीकार नहीं किया गया है। इसे केवल दोहराने की पर्याप्त शक्ति दी गई है, निषेध की नहीं।
राज्यसभा न केवल रचना की दृष्टि से श्रेष्ठ सदन है, वरन यह आधुनिक प्रजातंत्र के योग्य द्वितीय सदन है और द्वितीय सदन के उद्देश्यों की पूर्ति करने की दृष्टि से भी यह सर्वाधिक संतुलन योग्य द्वितीय सदन है। यानी कुल मिलाकर या निष्कर्षात्मक रूप में हम इस बात को स्वीकार कर सकते हैं कि हम इसे एक शक्तिहीन द्वितीय सदन के रूप में नहीं देखते, बल्कि हम इसे एक शक्ति संपन्न द्वितीय सदन के रूप में देख सकते हैं और हम यह मानकर चलते हैं कि यह लोकसभा का प्रतिद्वंद्वी सदन नहीं है, यह लोकसभा का सहयोगी सदन है। और लोकतंत्र की सफलता इस बात पर निर्भर करती है कि प्रतिद्वंद्विता नहीं, व्यवस्थापिका के दो सदनों में अगर प्रतिद्वंद्विता होगी, अगर संघर्ष की स्थिति होगी तो तनाव बढ़ेगा, कोई कानून नहीं बन पाएगा, कोई व्यवस्था नहीं हो पाएगी। लेकिन अगर दूसरा सदन क्रियाशील सदन की भूमिका निभाता है, दूसरा सदन अगर संविधान को मजबूत करने की भूमिका निभाता है, अगर दूसरा सदन लोकतंत्र को मजबूत करने की भूमिका निभाता है, तो उस क्षेत्र में हम राज्यसभा के महत्व से इनकार नहीं कर सकते। धन्यवाद।